हलो सलाम नमस्ते साथ स्रियाका दोस्तों मैं हूं निते स्थिंग आप देख रहे हैं टेकनिकल नाविगेटर यूटूब चैनल आज इस वीडियो में मैं आपके लिए एक बहुत ही डिफरेंट तरह की ऑपरेटिंग सिस्टम लेके आया हूं जिसका नाम है जहुरे अगर आप विंडोज मैक या लिनिक्स के फ्लेवर्स के एक ही तरह के यूई और इंटर्फेस देख देख के टायड हो चुके हैं तो आपको यह ऑपरेटिंग सिस्टम जरू से जरू यूज करना चाहिए यह जो वेस है यह यूवन्टू बेस्ट है यह यूवन्टू रेपो यह जो ओपरेटिंग सिस्टम है आप इसको विम्वेर में इस्टॉल कर सकते अपने वर्चौल मशीन के उपर या फिर आप अपने पंडूर्व को बूटेबल भी क्रिएट करके आप इसको डिरेक्ली रून कर सकते हैं आप इसको जाइक्नी पूर्प यह अपने हार्डवे या फिर virtual hardware पर इंस्टॉल करके इसका यूज कर सकते हैं बेसिकली मैं आपको इस OS के बारे में बताने वाला हूँ इस OS के सबसी खास बात यह है कि आपको Windows, Mac OS and Linux तीनों का look and feel देगा आपका जो यह OS है यह काफी smooth चलने वाला है इस वीडियो में मैं आपको इसका demo प्रवाइट करने वाला हूँ इसके features के बारे में यह किस तरह का देखता है कितने smooth काम करता है Actually, we are going to see it on our virtual machine So, let's go to the laptop screen and let's explore it Okay, guys, so let's have a look on the Zorin OS website यहां से आप इस website से Zorin OS की ISO image file डाउनलोड कर सकते हैं यह अपने आपको Windows and Mac OS का alternative बताता है काफी faster, secure and privacy concerned OS भी अपने आपको यह clean करती है Guys, यह जो operating system में इसका UI तो काफी clean है interface काफी अच्छा है I have used myself and यह जो operating system में इसकी requirements जो है वो काफी जादा interesting है काफी कम requirements में आप इसको install कर पाते है अगर आप इसकी requirements को देखते हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ 1 GHz of developed core Intel or AMD 64-bit processor चाहिए, 2 GB of RAM चाहिए minimum requirements है यह 10 GB of आपको core और education edition के लिए storage चाहिए and 20 GB ultimate edition के लिए display only 800 x 600 resolution में भी यह चल जाता है इसका अप light ISO image दरग डाउनलोड करते हैं only 700 MHz single core Intel AMD 64 or 32-bit processor like old PCs and laptops के लिए 512 MB of RAM, 8 GB of storage and 640 x 480 resolution आपको चाहिए बस इसको run करने के लिए तो यह वाकई में काफी मुझे interesting लगा इसके जो minimum system requirements है वाके इस OS का कहना है कि यह privacy को काफी जादे importance देते है आपकी जितनी भी private data है वो कहीं से भी जो है share नहीं की जाती है and it's an open source operating system इसका आपको source code भी freely available मिलेगा जहाँ पर आप जाके आप inspection कर सकते हैं download option पर आने के बाद आपके पास इसके चार flavor मिल जाते है ultimate code light education अगर आप इन चारों में कमते reason करते हैं तो आपको education जो edition है इसमें almost सारी चीज़े मिल जाते हैं जो आपके काम की होती है ultimate edition इनका pro version है like इनका जो commercial version है वो है and यह paid है आपको इसकी जरूत नहीं पड़ेगी आपको education में सारा कुछ मिल जाता है जो आपके requirement की चीज़े यहाँ पे हो जाती है यहाँ पे guys इस operating system में जो desktop layout दिये गहा है वो macOS, windows and linux के touch वाले दिये गहा है 20 plus games include किये गहा है edge में कुछ अच्छे अच्छे जो software से वो भी include कर दिये गहा है तो guys मैंने इसका जो education version है वो download किया education edition जो है इसकी ISO डाउलोड किया है almost 4GB की ISO file है वो है and मैंने इसको अपने VMware में install कर लिया है installation काफी easy है guys जैसे आप VMware में दूसरे Linux operating system like Ubuntu install करते है same processor आपको follow करना है and you can install Zorin operating system आपको simply इसको RAM इसको HDDD assign करनी है उसके बाद आप इसको try भी कर सकते या फिर आपने अपने storage पे install भी कर सकते है तो जैसे आप install कर लेते हैं installation के बाद ये reboot होता है and उसके बाद इस तरह का आपको login screen मिलता है यहाँ पे आपने जो user बनाया होगा वो user आप login कर सकते है यहाँ मैंने TA नमते एक user बनाया हुआ था and I can just login and login होने के बाद ये OS आपके सामने open होके आ जाता है इसका desktop interface इसका desktop interface काफी ज़्यादा clean काफी बढ़िया है and smoothly काम करता है आपको इसमें Windows, Mac OS and Linux तीनों की feel आने वाली है हाला कि Mac OS वाले feel के लिए ultimate edition इन्होंने requirement कर दी है यहाँ पे आने के बाद आप देख सकते हैं इसका जो UI है वो काफी interesting है यहाँ पे Windows की तरह आपको एक start panel मिल जाता है एक task bar मिल जाती है जहाँ पे आप आके और भी settings वगर को kick out कर सकते है file manager की तरह आपको यहाँ पे Linux flavor का मिल जाता file manager जिस तरह से आप Ubuntu काले Linux में आपने देखा हो उस तरह का कुछ यहाँ पे आपको मिल जाता है यहाँ देखने को इसकी file manager यहाँ आप देख सकते हैं जो डैरेक्ट्री होगर है जो आपको Ubuntu Linux या फिर आपको काले Linux में देखने को मिल जाता है वहाँ इस तरह से आप right click करके terminal भी आपको एक छोटा सा प्यारा सा terminal मिल जाता है जहाँ पे आप उपने commands को run कर सकते है Linux के सारे commands यहाँ पे almost run हो जाएंगी because यह Ubuntu repository यूज़ करता है Ubuntu based operating system है that's why तो अगर हम आप इसके repository की path को check out करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ यहाँ पे Ubuntu repository का use किया गया है so let's go there so sources.list को आप देखने के बाद देख सकते हैं पे जितने भी repository used है वो सारी Ubuntu के है यानि कि आपके पास Ubuntu का पूरा package list मिल जाता है आप अनाम से install कर सकते हैं and enjoy कर सकते हैं इसमें आप आएंगे guys तो इसमें सबसे एक अच्छी चीज मुझे लगी इनका software section software section पे जब आप open करते हैं इस section को तो यहां पे काफी सारे software's के list आपको मिल जाती है and basically आप इसको directly one click install कर सकते हैं like आपको discord install करना है आप इसको discord को install कर सकते हैं और भी बहुत सारे यहां पे software's है बहुत सारे utilities है like audio video utilities के software's आपको category wise यहां पे मिल जाता है यह काफी मुझे interesting लगा like category wise आप software's को install कर सकते है use कर सकते है like यह audio and video वाले section है तो यहां पे audio video से लेटे जितने भी software like order city हो गया like आपका realty media player हो गया कोई से भी जो audio video से लेटेड है यह आपको यहां पे मिल जाती है दूसरी communication and news है productivity, games, graphics, photography and add-ons भी आपको यहां पे मिल जाते है आप add-ons चाहें तो आप add-ons भी इसमें install कर सकते है यहां पे install section में जाके आप सारे software's के list जो भी installed है वो देख सकते है and यहां से ही आप इसको uninstall भी कर सकते है साथी में जैसे let's suppose मुझे chrome install करना है तो मैं यहां से directly chrome install भी कर सकता हूँ simply I have to just search chrome बिल्कुल यहां पे chromium software इनके पास available है यहने अर्वाइड install कर लिया है install करने के बाद जस्ट आपको यहां पे launch पे click करना है and chromium browser, web browser हमारा launch हो जाएगा बिना किसी tension के linux में chromium को launch करने के लिए root वाले काफी पंगे होते हैं काफी problems आती है बढ़ यहां पे कोई problem नहीं आने वाला है directly run होगा and बहुती smoothly काम भी यह करेगा तो यह काफी interesting मुझे लगा इस operating system के बारे में Linux, Windows, Mac, Mac, मिला जो लाक यहां पे दिया हुआ है यहां पे आप जाते हैं यहां पे तो आप यहां को यहां पे इसकी menu में यहां आपको section में, internet वाले section में यहां पे आपको Firefox web browser बे मिल जाता है जो कि आप directly यहां से open कर सकते हैं and इसको use कर सकते हैं Guys, अब इसमें और भी बहुत सारे software है जो आप use कर सकते हैं, utilize कर सकते हैं इस operating system के जितने भी functionality है वो मुझे काफी ज़्याद आच्छे लगें के start panel में accessories menu के अंदर काफी सारे आपको यहां पे tools मिल जाते हैं education के अंदर भी काफी सारे tools मिलते हैं games के अंदर games मिल जाते हैं आपको इस तरह का देखने को मिल जाता है जहां पे आपको फोन वाली या टैबलेट वाली थोड़ी feeling आ जाएगी यहां पे यहां पे आपको वाई-फाई, Bluetooth, Appearance, Search, Original Language, Privacy, Settings वोगरा दी हुई है जिसको आपको configure कर सकते हैं जावकर आपके पस wireless adapter है तो आप wireless adapter का यूज़ करके आप इसमें वाई-फाई भी चला सकते हैं Bluetooth वगरा का भी यूज़ कर सकते हैं यहां details आप देख सकते हैं इस OS के बारे में like a Zorin OS 15.3 version है यहां पे गई यह 64-bit architecture पे रन हो रही है यह काफी interesting आप यहां पे check for updates करके जो भी latest updates इस machine की आपको मिलती है वो आप install कर सकते हैं यहां पे फिलाल कोई भी software update यहां फिलाल नहीं है अगर कोई update होती है तो आपको यहां पे installation के लिए option आ जाता है तो यह clean interface है या guys आप देख सकते हैं यह operating system मुझे काफी interesting लगा आप इसको daily use के लिए use कर सकते हैं like kind of अगर आप Mac या फिर Linux या फिर Windows से थोड़ा सा tired है तो आप different कुछ different look and feel try करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं penware bootable create करके भी आप इसको directly run कर सकते हैं ट्राइब कर सकते हैं चला सकते हैं लाइब भी चला सकते हैं यह इसकी सबसे खास बात है तो गाइस कैसे लगे आपको वीडियो ज़रूर बताएं यह जोरी nois आपको कैसा लगा इसका look and feel कैसा लगा इसके जो functions हैं इसके जो feature से वो कैसे लगे आपको यह भी ज़रूर बताएं यह भी बताएं कि यह operating system आगे चलके कुछ अच्छा कर सकता है या नहीं market में कुछ धमाका कर सकता है या नहीं तो guys मैं मिलता हूँ आपसे नेट वीडियो में until then bye bye take care